हेलो मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के very very most important question. ठीक है, अगर आप Mppsc, MP police, MPSI, महिला पर्यवेक्षक, patwari bharti परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी हमारे इस वीडियो को पूरा देखें। यहाँ पर हम आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, आज का टॉपिक है हमारा मध्यप्रदेश में कृषि एवं पशुधन। यहाँ से हम आपसे टॉप पंद्रह क्वेश्चन पूछेंगे। आप लोग वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करके बताओगे आपने कितने सही आंसर दिए। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक आवश्यक सूचना। हेलो मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आपके LUCKY SIR पढ़ाते हैं रोज रात को नौ बजे Unacademy पर। आप सभी LUCKY SIR की क्लास को ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, हिंदी, करंट अफेयर्स, कंप्यूटर आदि विषयों की तैयारी कराई जाती है। ठीक है, क्लास को ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, LUCKY SIR को Unacademy पर फॉलो करें, आपको हमारी क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, अगर आप घर बैठकर Mppsc, MPSI, MP police, महिला पर्यवेक्षक, patwari bharti परीक्षा की तैयारी करना चाहते हो, आप सभी Unacademy का Subscription जरूर लें। Subscription लेने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Subscription लिंक पर क्लिक करें और बच्चों आपको Referral Code लगाना है LUCKYSIR, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो, मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटरों के द्वारा पढ़ाया जाएगा, डिटेल में क्लास होगी, नोट्स बनवाए जाएंगे, आप सभी Subscription जरूर लें। ठीक है, मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो, Unacademy पे कोई सा भी बैच स्टार्ट होता है, आप किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी एजुकेटर की क्लास को आप सभी Subscription जरूर लें। Subscription लेने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Subscription लिंक पर क्लिक करें, Referral Code लगाएं बच्चों आप सभी LUCKYSIR। ठीक है, मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, अगर आप Unacademy की हमारी क्लास की क्लास का नोटिफिकेशन पीडीएफ में नोट्स पाना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। स्टार्ट करते हैं क्लास आज की। अब क्वेश्चन नंबर इकतीसवां, very very most important question, star लगा लो, आपके यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। ठीक है, कपास उत्पादन हेतु सफेद सोना के नाम से किन क्षेत्रों को जाना जाता है? इकतीसवां आंसर जानते हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताओगे थर्टी फर्स्ट का राइट आंसर क्या है। यहाँ पे नोट कर लो, खंडवा खरगोन आपका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, कपास उत्पादन हेतु सफेद सोना के नाम से किन क्षेत्रों को जाना जाता है? खंडवा खरगोन, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है बत्तीसवां स्क्रीन पर, very very most important question है, आपके यहाँ से एग्जाम में आता है। धान की बुवाई किस मौसम में की जाती है? Very very most important question है, स्टार लगा लो, आपके एग्जाम में आएगा। धान की बुवाई किस मौसम में की जाती है? बत्तीस का करेक्ट आंसर क्या है? आंसर जानते हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताओ। थर्टी टू का यहाँ पे जून मध्य से जुलाई प्रथम सप्ताह, नोट कर ले, यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर, यहाँ पे नोट कर लो उतना तुमने जाको आंसर, डी आंसर यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतीसवां, very very most important question यहाँ पर बच्चों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, स्टार लगा लो। निम्न में से कपास की फसल के लिए कौन सी मृदा सर्वोत्तम मानी जाती है? Very very most important question है स्क्रीन पर आज का तैंतीस, उम्मीद करता हूं आप सभी करेक्ट आंसर दोगे। थर्टी थ्री का नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, काली मृदा, यहाँ पे बी ऑप्शन आप सभी का राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है चौंतीसवां स्क्रीन पर, very very most important question यहाँ पर आपके एग्जाम में आएगा। सोयाबीन की बुवाई किस मौसम में की जाती है? Very very most important question है, आपके एग्जाम में आएगा, आप में से कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। सोयाबीन की बुवाई किस मौसम में की जाती है? क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर क्या है? आंसर जानते हो तो जल्दी से कमेंट करके बताओ। चौंतीस का बच्चे यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, खरीफ की फसल, ठीक है। चौंतीस का बी आंसर यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। अब आप में से कोई बता सकता है खरीफ की फसल की बुवाई कब की जाती है, किस मौसम में की जाती है? सोयाबीन की बुवाई किस मौसम में की जाती है? सोयाबीन आपकी खरीफ की फसल है, ये तो बात क्लियर है। अब आप लोग हमें कमेंट करके बताओगे खरीफ की फसल की बुवाई कब की जाती है, रबी की फसल की बुवाई कब की जाती है, आप लोग कमेंट करके बताओ, ठीक है। मैं हिंट देता हूं आपको, रबी की फसल की बुवाई तो आपकी अक्टूबर नवंबर में की जाती है, रबी फसल की बुवाई, ठीक है। अब खरीफ की फसल की बुवाई कब की जाती है, इतना तो आपको बताना पड़ेगा। यहाँ पे नोट कर लो, कमेंट करके बताएं खरीफ की फसल की बुवाई किस मौसम में की जाती, कब की जाती है। सोयाबीन आपकी खरीफ की फसल है, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर पैंतीसवां, very very most important question यहाँ पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसलें हैं? Very very most important question है पैंतीसवां, आंसर जानते हो जल्दी से हमें कमेंट करके बता दो, इनमें से कौन सी आपकी नकदी फसलें हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस यहाँ पे नोट कर लो, जूट, कॉफ़ी, गन्ना, आपका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, जूट, कॉफ़ी, गन्ना, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, very very most important question है, आपके एग्जाम में आएगा। ज्यों नकटे को अरसी होत दिखाई क्रोध लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? ज्यों नकटे को आरसी होत दिखाई क्रोध, ज्यों नकटे को अरसी होत दिखाई क्रोध लोकोक्ति का मतलब क्या है? छत्तीस को करेक्ट आंसर क्या है, कोई बता सकता है? छत्तीस का राइट आंसर क्या होगा? छत्तीस का ए आंसर बच्चों यहाँ पे करेक्ट है आप सभी को। दोषी को अपना दोष बताए जाने पर क्रोध आता है, नोट कर ले यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दे सैंतीसवां स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है आपके यहाँ से एग्जाम में आता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट।
स्टार लगा लो मेरे भाई बहनों, ठीक है। दांत काटी रोटी मुहावरे का अर्थ क्या होता है? दांत काटी रोटी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, आंसर जानते हो तो आप सभी हमें कमेंट करके बताओगे सैंतीस का राइट आंसर क्या है। दांत काटी रोटी का मतलब होता है सैंतीस का, नोट कर लो मेरे भाई बहनों। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का, घनिष्ठ मित्रता यहाँ पे नोट कर लो, बी आंसर यहाँ पे करेक्ट है। दांत काटी रोटी मुहावरे का मतलब होता है घनिष्ठ मित्रता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अड़तीसवां very very most important question है। यहाँ पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, स्टार लगा लें आप सभी। निम्नलिखित में से आपको बताना है कौन सा आपका संयुक्त वाक्य है। आपके पास चार ऑप्शन है, उम्मीद करता हूँ मेरे भाई बहनों आप सभी करेक्ट आंसर दोगे। कौन सा संयुक्त वाक्य है? क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस का नोट कर लो, सी आंसर करेक्ट है। विभा दिल्ली जाना चाहती है परंतु उसके पिता ने मना कर दिया, नोट कर लो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर किया अड़तीस का बच्चों, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अड़तीस का नोट कर लो, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर उनतालीस बा very very most important question है, आपके यहाँ से एग्जाम में आएगा मेरे भाई बहनों, स्टार लगा लो आप सभी इस क्वेश्चन पर, ठीक है। शुद्ध वाक्य बताना है आपके पास, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आ चुका है स्क्रीन पर, ठीक है। यदि खूब पढ़ोगे अंततः विद्वान बनोगे, ना उसे नींद आती है और ना प्यास लगती है। आज मुझे ज्वर है तथापि मैं दफ्तर ना आ सकूंगा। कश्मीर में अनेकों दर्शनीय स्थल हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर स्क्रीन पर उनतालीस का राइट आंसर क्या है नोट कर ले यहाँ पे, ना उसे नींद आती है और ना प्यास लगती है, शुद्ध वाक्य बताना है। बी आंसर यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का, ठीक है। बी आंसर बच्चे यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दे चालीस बाय स्क्रीन पर, very very most important question है, आपके यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शुद्ध शब्द है आपका? क्वेश्चन नंबर चालीस बा very very most important question है, आपके यहाँ से एग्जाम में आता है। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द आपका शुद्ध है? क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर जानते हो, करेक्ट आंसर क्या है आपका? नोट कर लो मेरे भाई बहनों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है नोट कर लो, सी आंसर यहाँ पे करेक्ट है आपका, आमिष करेक्ट होगा। ईर्ष्या का शुद्ध क्या होता है? ईर्ष्या में यहाँ पे भी रा लगेगा तब ईर्ष्या शुद्ध बनेगा, और परिषद में यहाँ पे हलंत लगेगा तब परिषद शुद्ध होगा आपका। और केंद्रीकरण में क्या होता है बच्चों, यहाँ पे केंद्रीकरण में आपका या नहीं आता, इसमें अगर या हटा दोगे, यहाँ पे केंद्रीकरण में या हटा दोगे तब आपका केंद्रीकरण शुद्ध होगा। कुल मिला के कहा जाए ईर्ष्या भी गलत है, परिषद में हलंत लगता है तब सही माना जाता है, परिषद भी गलत है। केंद्रीकरण में या अनावश्यक प्रयोग है या नहीं लगना चाहिए तब शुद्ध माना जाता है, इसलिए यहाँ पे बच्चों सी ऑप्शन करेक्ट है। अमिस, अमिस का मतलब क्या होता है बच्चों, तो नोट कर लो, मांस या शिकार, ठीक है। यहाँ पे सी ऑप्शन आप सभी का राइट है।
नोट कर लो तो ना तुमने जाको आंसर यहाँ पे अमित, यहाँ पे बच्चों सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, very very most important question यहाँ पर आपके एग्जाम में आता है। हलायुध, बलदेव, बलभद्र किसके पर्यायवाची हैं? फोर्टी वन आंसर जानते हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताओ फोर्टी वन का राइट आंसर क्या है। फोर्टी वन का नोट कर लें, यहाँ पे बलराम के पर्यायवाची हैं, यहाँ पे ए ऑप्शन आप सभी का यहाँ पे करेक्ट है, नोट कर लो फोर्टी वन का ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पे, तैयार हो आप सभी। फोर्टी टू अच्छा क्वेश्चन है, आपके यहाँ से एग्जाम में आता है, स्टार लगा लो आप सभी। सत्यवृत्त में कौन सा समास है, नोट कर लो। सत्यवृत्त में आपका करेक्ट आंसर क्या है, सत्यवृत्त यहाँ पे नोट कर लो बेटा, बहुवीर समास, यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, सत्यवृत्त में बहुवीर समास है, ठीक है। यहाँ पे सत्यवृत्त समास का आप अर्थ बता सकते हो, सत्यवृत्त का अर्थ क्या निकलेगा आप लोग कमेंट करके बताओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, उपसर्ग सहित शब्द कौन सा है? फोर्टी थ्री आंसर जानते हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताओ। फोर्टी थ्री का मेरे भाई बहनों बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का, प्रयोग यहाँ पे करेक्ट आंसर, उपसर्ग सहित शब्द है प्रयोग, यहाँ पे बच्चों नोट कर लो, बी आंसर यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का, प्रयोग यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा फोर्टी थ्री का बी ऑप्शन करेक्ट है प्रयोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी फोर आपके यहाँ से एग्जाम में आता है, स्टार लगा लो, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। किस समूह के सभी शब्दों में प्रत्यय है? Very very most important question है फोर्टी फोर आपके यहाँ से एग्जाम में आता है, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। किस समूह के सभी शब्दों में प्रत्यय है? फोर्टी फोर का नोट कर लो, बी आंसर करेक्ट है आप सभी का। दयालु डिबिया अज्ञानी नोट कर लो, यहाँ पे आपका दयालु डिबिया अज्ञानी नोट कर ले, यहाँ पे बच्चों फोर्टी फोर का बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है आप सभी का। किस समूह के सभी शब्दों में प्रत्यय है? दयालु डिबिया अज्ञानी, बी आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस बाय स्क्रीन पे नोट कर लो मेरे भाई बहनों, आपके यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव आपके एग्जाम में आता है, स्टार लगा लो मेरे भाई बहनों। बेहतरीन क्वेश्चन है, किस क्रिया में सामान्य भूतकाल है? क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का आंसर जानते हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताओ। फोर्टी फाइव का यहाँ पे नोट कर लो मेरे भाई बहनों, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अचानक बिजली कौंध उठी, यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, सामान्य भूतकाल है, अचानक बिजली कौंध उठी, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो, ठीक है। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, यहाँ पर हमने आपसे पंद्रह क्वेश्चन पूछे। अब आप लोग हमें स्कोर कमेंट करके बताओगे कि आपने यहाँ पे कितने सही आंसर दिए। अगर आपको पढ़ाना LUCKY SIR का अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं। नए हैं तो आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। हम आपसे फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.